समस्तेरनन्तपर्यायै दर्पणतलैव सकला प्रतिफलति पदार्थमालिका यत्र। परमागमस्य बीजं निषेधजात्यन्धसिन्दूरविधानं सकलनयविलसितानां विरोधमथनं नमाम्यनेकान्तम्। विरोधमथनं नमाम्यनेकान्तम्। पुरुषार्थ सिद्धियुपाय नामक यह ग्रंथ अमृत चंद्राचार्य देव की यह सुंदर रचना, अनुपम रचना, अद्भुत बातें, एक एक बात मानो हमारे लिए ही लिखी जा रही हो। ऊपर से ऐसे विद्वान जो टोडरमल जी की परंपरा में रहे, टोडरमल जी के अनुयायी रहे, पंडित दौलत राम जी कासलीवाल साहब, उनके द्वारा लिखी गई यह टीका। बारह भावनाओं का प्रकरण और भावनाओं की चर्चा कल तक हम यहाँ संपन्न कर चुके थे और अंतिम चरणों में यह कहा जा रहा था कि भैया धर्म भावना भाव, धर्म भावना भाव। जब हम किसी व्यक्ति से धर्म की भावना की बात करते हैं तो हर व्यक्ति ये कहता है, अरे धर्म, धर्म भावना, हम तो खूब धर्म करते हैं भैया, बहुत धर्मात्मा जीव है ये तो, मतलब बहुत धर्मात्मा है, ये बहुत धर्मात्मा है, धर्म करते हैं, हम तो खूब धर्म करते हैं। भैया धर्म करने से पहले धर्म को जाना जाता है, भैया धर्म करने से पहले धर्म को समझा जाता है। समझे बिना धर्म नहीं होता, जाने बिना धर्म नहीं होता। जब तक जानेंगे नहीं, जब तक समझेंगे नहीं, तब तक धर्म होने की संभावना नहीं। इसलिए धर्म को सम करने के पहले धर्म को जानना पड़ता है। आज धर्म भावना की चर्चा करते हुए हम यहाँ वो धर्म की शरण की बात कर रहे हैं। कौन से धर्म की शरण में जाएं, किसकी शरण लेवें, किसका आश्रय लेवें, कौन है हमारे लिए शरणभूत, कौन है हमारे लिए प्रयोजनभूत। इस तीन लोक तीन काल में यदि कोई हमारे लिए प्रयोजनभूत है, तीन लोक तीन काल में यदि कोई हमारे लिए शरणभूत है, तो वो एकमात्र धर्म ही शरणभूत है। कुछ अलग हटके बातें हैं, कुछ अद्भुत बातें हैं। वस्तु के स्वभाव को धर्म कह दिया। आत्मा भी एक वस्तु है, इसलिए आत्मा का स्वभाव भी एक धर्म है। हर वस्तु धर्मात्मा है स्वभाव से, हम स्वभाव से धर्मात्मा हैं। बस उस स्वभाव को देखना है, उस स्वभाव को पहचानना है, क्या उस स्वभाव का अवलंबन लेना है, उस स्वभाव की स्वीकृति करनी है। और क्या चाहिए हमारे को? किसी भी व्यक्ति को धर्मात्मा होने के लिए क्या करना है? धर्म को जानने का नाम ही धर्म है, धर्म को पहचानने का नाम धर्म है, धर्म को जानकर पहचान कर उसमें समा जाने का नाम धर्म है। भावना तो भाव धर्मात्मा होने की भावना ही नहीं है अभी तो।
भाव भाव होने चाहिए। ये भावना की चर्चा चल रही है, हमारी भावना ही नहीं है, हम क्या करना चाहते हैं क्या। 241 नंबर पेज पर कल इस चर्चा को यहाँ तक हम ले गए थे। रत्नत्रय ही धर्म है, रत्नत्रय, सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र, ये रत्नत्रय ही धर्म है और धर्म ही शरणभूत है। किसकी शरण में जाएं? जो खोजता पर की शरण वह आत्मा बहिरात्मा। जो पर की शरण खोज रहे हैं, जो दुनिया में शरण सहारा तलाश रहे हैं, हर व्यक्ति को सहारा चाहिए, कोई सहारा मिल जाए, कोई सहारा देने को मिल जाए, बुढ़ापे का सहारा है, असहायों का सहारा। हम संकट के काल में सहारा खोजते हैं, परेशानियों में सहारा खोजते हैं। संकट तो किसके जीवन में, किसकी लाइफ में नहीं दिखाई देते। हर व्यक्ति, हर व्यक्ति की लाइफ में कुछ ना कुछ संकट और परेशानियां दिखाई देती है, लेकिन परेशानियों के समय में कौन याद आता है हमारे को? धर्म याद आता है या देवी देवता याद आते हैं? परमात्मा याद आते हैं कि आत्मा याद आता है? याद कौन आता है? यदि आपको परमात्मा याद आता है तो वो बराबर नहीं है बात, आत्मा याद आना चाहिए, धर्म आदि, धर्म याद आना चाहिए। परमात्मा यदि याद आते हैं तो वो परमात्मा परमात्मा कैसे बने, उन परमात्मा ने संकटों को जीतने के लिए क्या किया था, वो भी तो याद आना चाहिए। आपको संकट के काल में यदि पार्श्वनाथ भगवान याद आते हैं, हम आपसे ये पूछते हैं, जब पार्श्वनाथ भगवान के ऊपर संकट आया था तो उन्होंने किसका सहारा लिया था? मुनिराजों के ऊपर जब संकट आते हैं तो वे किसका सहारा लेते हैं, किसकी शरण लेते हैं, बताओ तो सही। किसी का तो सहारा लेते होंगे,
स्वभाव
स्वभाव का अवलंबन लेते हैं। दुनिया में कहीं शरण नहीं है, बाहर में शरण है ही नहीं। आप तलाश कहाँ रहे हैं, बाहर में खोज कहाँ रहे हैं आप? शरण मिलेगी ही नहीं। दुनिया में कहीं सहारा मिलने वाला नहीं है। हम कहाँ सहारा खोज रहे हैं?
केवली पणत्तम धम्मं संगम।
केवली पन्नत्तम धम्मम शरणम पवज्जामी, केवली पन्नत्तम धम्मम शरणम पवज्जामी, धर्म ही शरण। चत्तारि शरणम पवज्जामी, अरहंते शरणम पवज्जामी, सिद्धे शरणम पवज्जामी, साहु शरणम पवज्जामी, केवली पन्नत्तम धम्मम शरणम पवज्जामी। केवली पन्नत्तम धम्मम, जिनेंद्र भगवान के द्वारा प्रणीत, जिनेंद्र भगवान के द्वारा कहा गया धर्म वही एकमात्र शरणभूत है। वो धर्म कहाँ कहाँ है? वो धर्म कहाँ मिलेगा? केवली भगवान द्वारा बताया गया धर्म कहाँ मिलेगा बताओ? कौन सी जगह पर मिलेगा?
स्वभाव आलम्बन
जयपुर में मिलेगा कि जोधपुर में मिलेगा? अजमेर चले जाएं कि बंबई जाएं? कहाँ जाएं बतलाइए। भोपाल में तो नहीं मिलेगा, विदिशा में आए, कहाँ मिलेगा?
वैदेही में आना पड़ेगा तो मिलेगा, विदेह में आना पड़ेगा, विदेह क्षेत्र भी जाने की जरूरत नहीं है। देह से भिन्न देह देवालय में विराजमान अपने आत्म तत्व का अवलंबन लेने से वो धर्म प्रकट होता है।
वही वैदेही।
उस धर्म की यहाँ चर्चा चल रही है, उस धर्म का स्वरूप यहाँ बतलाया जा रहा है, उस धर्म की प्रेरणा यहाँ दी जा रही है। वो धर्म भावना है। धर्म का विचार करो, धर्म के बारे में चिंतन करो, धर्म के बारे में सोचो जरा, क्या धर्म है और क्या करना है। जब तक हमें यही नहीं पता है कि धर्म किसका नाम है और करना क्या है, तब तक लगे हैं धर्म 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 करने के लिए। कुछ नहीं होने वाला है भ्रम के अलावा, सिर्फ और सिर्फ भ्रम होने वाला है, इसके अलावा और कुछ नहीं होगा। अंदर खोजना पड़ेगा भैया। मैंने कहा ना, पार्श्वनाथ भगवान क्या किया उन्होंने संकट के काल में। पार्श्वनाथ भगवान ने संकट के काल में जो किया, हमें भी तो वही करना चाहिए। अरे उन्होंने भी उनकी शरण ली थी, क्या बात कर रहे हो आप, हैं? उन्होंने क्या किया था? जब वकील साहब के ऊपर केस हो गया था तो उन्होंने क्या किया था? जब डॉक्टर के अटैक आ गया था तो उसने <laughs> क्या किया था? जब डॉक्टर के खुद के एक्सीडेंट हो गया था तो वो किसकी शरण में गया था? मतलब जिनकी शरण में हम जा रहे हैं उनके ऊपर संकट आया तो उन्होंने किसकी शरण ली? हमें भी उसी की शरण लेनी चाहिए भाई साहब। क्या बोलो, क्या कहना चाह रहे हैं, क्या कहना चाह रहे हैं, कौन से शरण की बात कर रहे हैं ये? बड़ी गजब गजब की पंक्तियां हैं भाई साहब। आत्मा ही है शरण, बस। दुनिया में कहीं शरण खोजने की बात नहीं है, कहीं तलाशने की जरूरत नहीं है। ज्ञान ही समाधान कारक है, कारक है, ज्ञान ही समाधान कारक है। मेरा ज्ञान मेरा समाधान करेगा। भैया समस्या कहाँ है? समस्या बाहर में नहीं है, समस्या अंदर में है। जहाँ समस्या होगी वहाँ मिटाई जाएगी, जहाँ प्रॉब्लम होगी वहाँ समाधान होगा। समस्या दिमाग में है, समाधान बाहर में करना चाहता है, कैसे होगा? 244 पेज मोक्ष मार्ग प्रकाशक ग्रंथ, पहली लाइन, परद्रव्य कोई जबरन तो बिगाड़ता नहीं। ओह, मोक्ष मार्ग प्रकाशक में चलती है चर्चा सुबह प्रातःकाल। क्या चर्चा चलती है देखो तो सही आप। परद्रव्य कोई जबरन तो बिगाड़ता नहीं, परद्रव्य जबरन बिगाड़ता नहीं, परद्रव्य सुधारता नहीं, परद्रव्य से सुधार होता नहीं, परद्रव्य से बिगाड़ होता नहीं। जहां बिगाड़ है सुधार वहीं होगा, जहां सुधार है वहां छेड़छाड़ करने की चेष्टा मत कर। अंदर में देखो, अंदर में राग जहां उत्पन्न हुआ है वीतरागता वहां उत्पन्न होगी, कषाय जहां उत्पन्न हुई है शांति वहां उत्पन्न होगी, अज्ञान जहां दिखाई देता है ज्ञान वहां होगा, राग जहां है वैराग्य वहां होगा। क्या समझ में आ रही है बात? राग जहां है वीतरागता वहीं होगी, कषाय जहां है अकषाई पना वहीं होगा। चिंतन में यदि टेंशन चल रही है तो टेंशन से मुक्त भी वहीं होंगे। चित्त में यदि घबराहट चल रही है तो वो घबराहट चित्त में ही मिटेगी, बाहर में नहीं मिटाने से होगा कुछ काम। प्रॉब्लम कौन सी जगह पर है वो सोचना पड़ेगा हमारे को। शरण कौन है? धर्म शरण है। धर्म माने शांत परिणाम, धर्म माने मोह से रहित परिणाम, धर्म माने वीतराग परिणाम, धर्म माने वीतराग भाव, धर्म माने सहज परिणाम। इसका नाम धर्म है। धर्म किसका नाम है? जो भाव मोह ते न्यारे, द्रग ज्ञान व्रतादिक सारे, सो धर्म जबे जिय धारे, तब ही सुख अचल निहारे। जो भाव, जो भाव मोह ते न्यारे, द्रग ज्ञान व्रतादिक सारे, दर्शन ज्ञान व्रत, सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र, सारे के सारे सब कुछ। बोलो क्या करें? द्रग ज्ञान और व्रत, सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चारित्र, सो धर्म, ये धर्म है, ये धर्म है। सारी दुनिया बाहर में धर्म धर्म धर्म, क्या सारी दुनिया, सारे दुनिया भर में यहाँ धर्म हो रहा है, धर्म पांडाल में हो रहा है, धर्म प्रवचन हॉल में हो रहा है, धर्म विधानों में हो रहा है, धर्म अनुष्ठान में हो रहा है। क्या <laughs> कहाँ कहाँ धर्म हो रहा है बतलाइए मेरे को। जाप में, सामूहिक आयोजनों में धर्म हो रहा है। अरे और तो और लड्डू पेड़े खाने में धर्म हो रहा है दुनिया भर। कहाँ कहाँ क्या क्या चल रहा है बतलाओ, क्या कहें। मौज मस्ती करो। पौष का महीना चल रहा है क्या? हैं? पोस बड़े खाओ, पोस बड़े गरम गरम बना करके धर्म के नाम पर खूब धर्म हो रहा है। आज के आनंद की खूब खाओ, लड्डू बांटो, प्रभावना बांटो, खूब धर्म हो रहा है भैया। क्या कर रहे हैं अपन? दरवाजे के बाहर <laughs> खड़े होकर के प्रभावना बांट रहे हैं, नारियल बांट रहे हैं, धर्म हो रहा है। चावल चढ़ा रहे हैं, बादाम चढ़ा रहे हैं, जितने ज़्यादा चढ़ाओगे उतना ज़्यादा धर्म होगा। धर्म समझ लो किसका नाम है। शांति जहाँ होगी वहाँ धर्म है। शांति जहाँ होगी वहाँ धर्म है। अंदर की शांति का प्रसंग है यहाँ तो। शांति अंदर में है भाई साहब, अंदर में आएगी शांति, बाहर में कहीं शांति नहीं है। जो खोजता परमेशरण वह आत्मा बहिरात्मा। कौन किसकी शरण है? हरिहंत से दाचार्य पाठक साधु है परमेष्ठिपन, सब आत्मा की अवस्थाएं आत्मा ही है शरण, आत्मा ही है शरण। हो कौन? पंच परमेष्ठी भी नहीं। पंच परमेष्ठी को इसलिए शरण कहा है कि हाथ पकड़ करके मुझे अपने आत्मा की शरण में भेज देते हैं, इसलिए पंच परमेष्ठी को शरण कहा है। क्यों शरण है वे? मार्ग बता देते हैं, निराकुलता का मार्ग बतला देते हैं, शांति का मार्ग बतला देते हैं। शांति का मार्ग बतला दिया उन मुनिराजों ने, उन वीतरागी संतों ने, इन सत्य शास्त्रों ने, जिनवाणी ने, जिनवाणी माँ ने ये जो बातें बता दी है मेरे को, ये बातें मेरे लिए शरणभूत हैं। इन बातों को पढ़कर, इन बातों को सुनकर, इन बातों को समझकर, इन बातों को अपने हृदय में धारण कर, इन बातों को अपने जीवन में उतार कर मैं निराकुल हो जाता हूँ। अरे सुख प्रकट हो जाता है। सुख की उत्पत्ति का नाम ही तो धर्म है। धर्म माने सुख, धर्म माने शांति। जहाँ आकुलता हो वहाँ धर्म नहीं हो सकता है, जहाँ आकुलता हो धर्म नहीं हो सकता है। आप किसकी शरण लेंगे इस आकुलता से बचने के लिए? किसकी शरण लेंगे? जहां दौड़ रहे हो, अरे शरण लेने की आकुलता गजब हो गई भाई साहब। किसकी शरण लूं, किसकी शरण लूं, किसको दिखाऊं, किसको दिखाऊं? तीन डॉक्टर, इसको दिखाओ, उसको दिखाओ, इसकी शरण ले लो, उसकी राय ले लो, नहीं सेकंड ओपिनियन लो। क्या क्या ओपिनियन ओपिनियन ले रहा है दुनिया भर में? <laughs> कहाँ कहाँ शरण शरण खोजे खोजते फिर रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा है हमारे को। दुनिया भर में शरण खोजते फिर रहे हैं। नहीं उन वकीलों से बात करो, नहीं उनसे बात करो, भैया कोई कोई जानकार है क्या वहाँ? कोई हाई कोर्ट के अंदर कोई वकील जानकार है क्या? सुप्रीम कोर्ट में कोई वकील, उसकी शरण, इसकी शरण, उसका सहारा। कोई पुलिस में है क्या? कोई ऑफिसर है क्या? कोई वहाँ है क्या? कोई इनकम टैक्स में जानकार है क्या? कोई ईडी में है क्या? कोई उसमें है क्या? दुनिया भर में शरण शरण तलाश रहे हो। एक बात बतला दीजिए आप, क्या एक बात आपसे पूछना चाहते हैं, शांति मिली कि नहीं मिली? शरण शरण तलाशने में कहीं अशरण बन करके तो नहीं भटक रहे हैं। किसकी शरण में जाएं? धर्म ही शरण है। जिस धर्म को शरण कहा गया है वो धर्म बाहर में नहीं है। जिस धर्म को शरण कहा गया है वो धर्म तो अंदर में है। क्या कहाँ कहाँ खोजता है बंदे? जि-, जिसको तू बाहर में खोजता है वह तो तेरे भीतर है, वो तो तेरे पास है। देखिए बड़ी सुंदर पंक्तियां थी। रत्नत्रय धर्म, सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र, ये रत्नत्रय ये धर्म है। इनका पूर्ण विकास जब तक नहीं होता है तब तक संसार बंधन नहीं छूट सकता है। 241 नंबर पेज पर पुरुषार्थ सिद्धियुपाय, नई पुस्तकें जरा देखिए, एक एक शब्द पढ़ने योग्य है, एक एक शब्द अंतर में उतारने योग्य है। उत्तम क्षमा, मार्दव, आर्जव आदि भी आत्मा के दस धर्म हैं। क्षमा, मार्दव, आर्जव आदि भी आत्मा के दस धर्म हैं, ये भी आत्मा में ही है। है? मिल गया ना? गुजराती पुस्तकों में 170 नंबर पेज है, पुरानी पुस्तकों में 180 नंबर पेज है, यहाँ 241 नंबर पेज है। हम्म? उत्तम क्षमा, मार्दव, आर्जव आदि भी आत्मा के दस धर्म हैं तथा जीव दया भी आत्मा का धर्म है, आत्मा का धर्म है। जीव दया, जीव दया, अरे जीव दया सुनते ही तुरंत एकदम लोगों के कान ऐसे खड़े हो गए होंगे, हैं जीव दया को धर्म कह रहे हो। बहुत जो आत्मार्थी स्वाध्यायी है ना, वो कहेंगे अरे क्या क्या बात कर रहे हो, जीव दया कैसे धर्म हो सकता है, जीव दया कैसे धर्म हो सकता है? अरे जीव तो मैं स्वयं हूं, कौन सी जीव दया की बात कह रहे हो आप? जिस जिस धर्म जिसे जिस जीव दया को धर्म कहा गया है, जीव कहते ही आपको कीड़े मकोड़े क्यों दिखने लगते हैं? जीव कहने पर कीड़े मकोड़े तो दिख रहे हैं, जीव कहने पर गाय भैंस भेड़ बकरियां तो नजर आ रही हैं, जीव कहने पर ये देह देवालय में विराजमान ये ये जीव क्यों नहीं नजर आ रहा है, बतलाइए मुझे। जब जीव दया की बात करते हैं तो जीव दया के अंदर कबूतरों को दाना डालने की बात ही क्यों आती है? योगेश जी साहब बोलो। कबूतरों को ज्वार देने की बात, गायों को चारा डालने की बात, बंदरों को केले खिलाने की बात, यही बातें क्यों आती है जीव दया के नाम पर? क्या अपने आत्मा को पहचानना, क्या मेरी आत्मा की अधोगति नहीं हो, क्या मेरा चतुर्गति परिभ्रमण नहीं हो, इसका नाम जीव दया नहीं है? क्या मैं जीव नहीं हूं? सबसे पहले दया तो इस जीव पर होना चाहिए ना। दुनिया भर के जीवों के ऊपर दया करते हो, दया करने की भावना बातें हो, पूरे दुनिया भर के जीवों के ऊपर, इस पर दया, इस पर दया, इस पर दया, इस पर दया, किस पर दया?
पहले दया करो अपने, पहले अपनी दया, पहले दया।
जीव दया। नहीं नहीं साहब, जीव दया साहब, जीव दया साहब। क्या दीपावली के प्रसंग पर कितने हमने पोस्टर बांटे, कितने पोस्टर लगाए हमने स्कूलों में जा जा करके, हमने पटाखों के विरोध में खूब खूब बोला हमने, पटाखे नहीं चढ़ाएंगे कोई भी, लोगों ने प्रतिज्ञाएं ली, जीव दया। मकर संक्रांति के प्रसंग पर नहीं, पतंग नहीं उड़ाना, इसका ये नहीं करना, उसको ये क्या बोलते हैं मंजा, चाइनीज मांझा उपयोग में नहीं लेना, और यदि कभी कहीं कोई पक्षी उड़ता हुआ घायल दिखाई देवे तो फटाफट चिकित्सालय पहुंचा देना। क्यों? क्योंकि हम जीव दया के मार्ग में लगे हुए हैं। कितनी कंपनियां जीव दया के, नहीं भैया तुम चमड़ा क्यों नहीं यूज में लेते हो? क्योंकि जीव दया। अरे चमड़े में अनंत बार जन्म लिया है, अब नहीं लेना पड़े, ये भी तो दया सोचनी पड़ेगी हमारे को।
बोलो। अनंत बार दुनिया को ग्रास बनाया है, अनंत बार दूसरों का ग्रास बन गया है, उसके ये जीव दया कहते ही, मैं सच कहता हूं, अपने दिल पर हाथ रख करके सोचना जरा, मेरे कहने से मत मानना, मैं जो बात कहता हूं ये बात आपको जचती है या नहीं जचती है, मैं जो बात कह रहा हूं ये बात आपको अनुभव में आ रही है या नहीं, ये बात आप फील कर रहे हैं या नहीं, बतलाइए। आपको लग रहा है जीव दया कहते ही आपको ये ये जीव दया दिखाई दी थी आपको? जीव दया बोलो, इसका नाम दया कह रहे हैं, ये दया, ये धर्म है, आत्मा का धर्म है जीव दया, आत्मा का धर्म है। क्या मतलब साहब, ये आत्मा का धर्म समझ में नहीं आया। जीव दया को यदि मैं और एक्सप्लेन करूं ना, आत्मा का धर्म, इसका भाव भाषण ऐसा होता है, जे त्रिभुवन में जीव अनंत सुख चाहे, ये है जीव दया, आत्मा का धर्म है ये। प्रत्येक आत्मा का धर्म है कि प्रत्येक आत्मा सुख चाहता है, इसका मतलब प्रत्येक आत्मा अपना भला चाहता है, प्रत्येक आत्मा कल्याण के मार्ग पर लगना चाहता है, प्रत्येक जीव ये चाहता है कि मेरा कल्याण हो जाए, इसका नाम जीव दया है। आत-, आत्मा का धर्म कैसे होगा? चलो कोई बात नहीं, जितने लोग थोड़े गहरे अभ्यासी लोग हैं, मैं उनसे पूछता हूं, दौलत राम जी कासलीवाल साहब को इतनी भी खबर नहीं थी क्या पर जीवों की दया करने को आत्मा का धर्म कह रहे हैं? इतनी भी खबर नहीं थी उन्हें? ये कैसे लिख रहे हैं ये बात? और आत्मा का धर्म लिख रहे हैं। पर जीवों की दया को धर्म लिखते तो हम समझ लेते व्यवहार धर्म की चर्चा चल रही होगी, लेकिन प्रकरण तो रत्नत्रय धर्म का चल रहा है यहां, और फिर कह रहे हैं आत्मा का धर्म। मैं मर्म समझा रहा हूं ना आपको, इस लाइन के पीछे क्या मर्म छिपा हुआ है। आत्मा का धर्म माने क्या? आत्मा तो चींटी भी है ना, आत्मा तो कबूतर भी है ना, आत्मा तो कीड़े मकोड़े भी है ना, आत्मा तो कॉकरोच भी है ना। तो आत्मा का धर्म माने, यदि ये दया आत्मा का धर्म है, जीव दया आत्मा का धर्म है, इसका मतलब अपने आप को जीवन दान देना ये आत्मा का धर्म है। अपने आप के जीवितत्व की सोचना, मैं जिंदा रहना चाहता हूं, मैं कभी मरूं नहीं, मैं कभी दुखी नहीं हूं, अपने आप के बारे में ये सोचना, ये ये जीव दया प्राणी मात्र के ऊपर लागू होती है। एकेंद्रीय जीव भी दुख नहीं चाहता है, वो किसके ऊपर दया करेगा? आत्मा का धर्म है जीव दया। पेड़ पौधे खड़े खड़े सुखी होना चाहते हैं कि नहीं? दौलत राम जी की ये लाइन, छेड़ाला वाले दौलत राम जी की, जे त्रिभुवन में जीव अनंत सुख चाहे दुख ते भयवंत। तीन लोक में जितने जीव हैं सभी जीव सुख चाहते हैं और दुख से डरते हैं। यही तो दया है। बोलो बाबूजी साहब, ज्ञानचंद जी साहब कोटा से, हैं? आपके समाज में सभी लोग सुख चाहते हैं ना, क्या सभी सुख चाहते हैं ना? ये धर्म है ना उनका। मैं सुख चाहता हूं, ये आत्मा का धर्म है। प्रत्येक जीव सुखी होना चाहता है, ये आत्मा का धर्म है। प्रत्येक जीव दुख नहीं चाहता है, दुख से डरता है। दुख से डरता है माने दुख दूर करना चाहता है, यही तो दया है, दुख दूर करना चाहता है। ये मैटर अलग है कि वो दुख दूर करने के लिए रोटी खा रहा है कि पैसे जोड़ रहा है, वो अलग मैटर है। दया तो कर रहा है ना, माने दया करने का अर्थ हम भी तो अपने आप पर दया कर रहे हैं। बिजनेसमैन अपने आप के ऊपर दया करके ही तो पैसे कमा रहा है, और क्या कर रहा है? ये सोच रहा है ना सुख कैसे मिलेगा, शांति कैसे मिलेगी, आनंद कैसे मिलेगा, संतुष्टि कैसे होगी। आत्मा एव शरणम मम। आलोक जी भाई साहब सूत्र निकाल निकाल करके लाते हैं सामने। आत्मा ही मेरे लिए एकमात्र शरण, आत्मा एव, एव आत्मा ही शरण है, अन्य शरणम नास्ति, दूसरा कोई शरण नहीं है। देखिए जरा आत्मा का धर्म है, यद्यपि ये धर्म प्रत्येक संसारी आत्मा में विराजमान है। पॉइंट टू बी नोटेड, देखना ध्यान देना क्या गजब लाइन कह दी है। ये जो जीव दया नाम का धर्म है, यह धर्म प्रत्येक संसारी आत्मा में विराजमान है। इसका मतलब सिद्ध आत्मा में नहीं है। इसका मतलब सिद्ध आत्मा सुख नहीं चाहते हैं क्योंकि वे पूर्ण सुखी हैं। तीनों लोकों में परिभ्रमण करने वाले सर्व जीव दुखी हैं, और दुखी हैं तो वो आत्मा का धर्म है क्योंकि वे सुख चाहते हैं। सुखी होना भी आत्मा का धर्म है। संसारी प्राणियों का धर्म कह रहे हैं, सिद्ध आत्मा का थोड़ी ना, सिद्ध आत्मा की थोड़ी ना बात कर रहे हैं। संसारी प्राणी, यद्यपि यह धर्म प्रत्येक संसारी आत्मा में विराजमान है, ये धर्म दया धर्म, तो भी जब तक आत्मा में इनका विकास न हो, ओहो, तब तक यह आत्मा संसार रूपी जेल से छूट नहीं सकता। किसकी शरण में जाएं इस जेल से छूटने के लिए, किसका सहारा लें भाई साहब? अर्थात मोक्ष प्राप्त नहीं कर सकता। इस प्रकार बार बार चिंतन करना, बार बार चिंतन करना, ये धर्म भावना है। अरे कल्प वृक्ष मिल जाए, अरे चिंतामणि रत्न मिल जाए, डायमंड मिल जाए, कोहिनूर मिल जाए, मेरे को सुखी हो जाऊंगा क्या? गलत दिशा में जा रहा है। दया तो कर रहा है लेकिन गलत दिशा में भटक रहा है, गलत दिशा में। ये कह रहे हैं इस प्रकार का चिंतन करो, संसार रूपी जेल से छूट जाए। ये जेल है, बहुत पहले मैं इनकी जेल की बड़ी चर्चा किया करता था, काफ़ी प्रवचनों के अंदर, बहुत पुरानी बात कह रहा हूँ। मैंने जेल है ये सब, और फिर मैं बात करता था अपराध की। ऐसा कौन सा अपराध है जिस अपराध के फल में ये चतुर्गति की जेल मिल रही है? तो कौन सा अपराध किया, ऐसी क्या गलती की मैंने कि जेल से निकला और जेल से निकल करके फिर जेल में डाल दिया गया। निकला ही नहीं, एक जेल से बाहर लाकर दूसरी जेल में डाल दिया गया और उस जेल से निकालकर फिर तीसरी जेल में डाल दिया गया, उस जेल से निकालकर फिर पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, इन जेलों के अंदर परिभ्रमण परिभ्रमण परिभ्रमण। ऐसा क्या अपराध किया मैंने? मनुष्य गति की जेल में आया, शायद देवगति की जेल से, नरक तिर्यंच की जेल से शायद कुछ ऐसा लगा होगा कि शायद ये लड़का ये कुछ समझदार हो गया है, शायद ये जीव थोड़ा सा सुधर रहा है, इसे थोड़ी सी हल्की जेल में डाल दिया जाए। ये मनुष्य गति की जेल में आ गया और इस मनुष्य गति की जेल में आकर फिर दोबारा इसने वही तांडव मचाया, वही षड्यंत्र रचे, वही मिथ्यात्व, वही कषाय, वही राग द्वेष, वही पर में एकत्व बुद्धि, पर में ममत्व बुद्धि। कब छूटेगा? फिर यहां से चला जाएगा और बड़ी जेल में डाल दिया जाएगा। सोचा था मनुष्य पर्याय प्राप्त करके देह में एकत्व बुद्धि को तोड़ देगा, सोचा था मनुष्य पर्याय प्राप्त करके उत्तम संयम को अंगीकार करेगा, सोचा था मनुष्य पर्याय को प्राप्त करके तीर्थंकरों के बताए हुए मार्ग पर चलेगा, ज्ञानियों के बताए हुए मार्ग को अपनाएगा, अपने आप को पहचान लेगा। यह अवसर मिला था, ये चांस मिला था। भैया सुनो, जेल में रह करके जो संभल जाते हैं उनकी सज़ा माफ़ कर दी जाती है, उनकी सज़ा कम कर दी जाती है, उन्हें जेल से मुक्ति मिल जाती है। लेकिन जो जेल में रहते हुए भी वापस वही लड़ाई झगड़े किया करते हैं, जेल में रहते हुए भी उनकी सज़ा माफ़ नहीं होती, उनकी सज़ा और बढ़ा दी जाती है। हम जेल में हैं, मनुष्य पर्याय की जेल में हैं, थोड़ा तो संभल करके रहें। ये भाव, जो भाव मोहते न्यारे, दर्शन ज्ञान व्रतादिक सारे के सारे ऐसे धर्म को धारण करो। इससे क्या होगा? धारयति इति धर्म है, धारण किया जाता है, धर्म धारण करने की चीज है ये धर्म। रत्नकरण श्रावकाचार में समंत भद्र आचार्य देव कहते हैं, इस धर्म को धारण करो। ये धर्म जीवन है, ये धर्म जीवनी है, ये धर्म संजीवनी है, ये धर्म जीवनदायिनी है। इस धर्म की शरण में आने के बाद में आकुलता टिकती नहीं है, इस धर्म की शरण में आने के बाद में आकुलता बच नहीं सकती, आकुलता का नामो निशान नहीं रहेगा, ढूंढते रह जाओगे, तलाशते रह जाओगे, आकुलता कहाँ गायब हो गई। ये धर्म की शरण का फल है। बार बार चिंतन करो, बार बार चिंतन करो, विचार करो, धर्म धर्म धर्म, आत्म धर्म का विचार करो, वस्तु धर्म का विचार करो, वस्तु स्वभाव रूपी धर्म का विचार करो। ये चिंतन करने की बात कह रहे हैं। ये बारंबार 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 चिंतन करो। कब करें भाई साहब, कब करें भाई साहब, कब नहीं करें ये बतलाइए। सोते उठते बैठते खाते पीते नहाते धोते हर समय एक चिंतन, एक लक्ष्य, बस एक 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 के अलावा दूसरा और कोई नहीं, एक धर्म का चिंतन।
सारी टेंशनें गायब हो जाएगी। माथा माथा जितना गर्म दिखाई दे रहा था सब ठंडा हो जाएगा। दिमाग में ठंडक यदि चाहिए तो दिमाग को खुराक देनी पड़ेगी, और दिमाग को यदि खुराक देनी है तो वो खुराक मिलती है जिनवाणी के माध्यम से, वो खुराक मिलती है तत्वज्ञान के माध्यम से। ये खुराक चाहिए हमारे को। आ जाओ यहाँ जिनवाणी की शरण में आ जाओ, धर्म की शरण में आ जाइए, काम हो जाएगा। सारी आकुलताएं मिट जाती है। घर, गृहस्थी, परिवार, धन दौलत, वैभव, बिजनेस, शरीर, सारी आकुलताएं मिट जाती है। डाढ़ दर्द कर रही है कि नाक से पानी बह रहा है कि छींकें आ रही है कि किडनी फेल हो गई है कि कैंसर की गांठ डायग्नोस हो गई है, क्या फर्क पड़ गया है? कुछ नहीं है। अंदर में बैठा हुआ जो मिथ्यात्व है उसे निकालने का उपचार ये यहाँ इस धर्म के माध्यम से होता है। ये रत्नत्रय धर्म है, ये धर्म शरणभूत है। इस प्रकार, इस प्रकार क्या कह रहे हैं, बारह भावनाओं की चर्चा की हमने। इस प्रकार बारह भावनाओं का वर्णन किया। क्या किया है हमने? इस प्रकार बारह भावनाओं का वर्णन किया। ये बारह भावनाएं वैराग्य की जननी है। अरे कर लिया क्या चिंतन अपन ने बारह भावनाओं का? <laughs> सोचना दिल पर हाथ रख करके, पंडित जी पूरी हो गई बारह भावनाएं तो, पंडित जी पढ़ ली अपन ने, ओ, ओ, पूरी बारह भावनाएं। और आपने थोड़ी प्रेरणा दी थी तो हमने नाम भी याद किए, हमने थोड़ा स्वरूप भी याद किया। पंडित जी हमने नाम भी याद किए इनके, इनका स्वरूप भी याद कर लिया, और आपने जो छंद बताए थे वो छंद भी हमने याद कर लिए। अब तो, अब तो मजा आ गया ना, अब तो हो गया ना। ये कह रहे हैं यहाँ पर भैया ये बारह भावनाएं जो हैं ये वैराग्य की जननी है। ये बारह भावनाएं वैराग्य को जन्म देने वाली हैं। कुछ वैराग्य जन्मा के नहीं, कुछ वैराग्य ने जन्म लिया के नहीं लिया। वैराग्य ने तो जन्म नहीं लिया पंडित जी, क्या बात कर रहे हो, वैराग्य कहाँ आएगा? तो भैया इसका मतलब चिंतन बराबर नहीं किया गया, क्योंकि संसार से वैराग्य उत्पन्न करने में ये प्रधान सहायक हैं। क्या बोलो, प्रधान सहायक हैं ये। ये बारह भावनाओं को वैराग्य उत्पन्न करने वाली मां की उपमा दी गई। इन चिंतत सम सुख जागे, जिम ज्वलन पवन के लागे, तब ही जिय आत्म जाने, तब ही जिय शिव सुख ठाने। बोलो मुनि सकल व्रती बड़ भागी, भव भोगन ते वैरागी, वैराग्य उपावन माई, चिंते अनुप्रेक्षा भाई। क्या वैराग्य को उत्पन्न करने वाली माँ और चिंतें, अनुप्रेक्षा, इन अनुप्रेक्षाओं का चिंतन करो। कितना मृदु संबोधन कर रहे हैं। दौलत राम जी जैसे हमारे भाई हैं, टोडरमल जी हमें भाई कह करके पुकारते हैं, दौलत राम जी हमें भाई कह करके पुकार रहे हैं, छेड़ाला लिखने वाले, हे भाई, हे भाई, हमें भाई कह रहे हैं। चिंते अनुप्रेक्षा भाई, मुनिराजों का भाई कह रहे हैं। मुनिराज वैराग्य जन्म लेने पर मुनिराज का जन्म होता है। बारह भावनाओं का चिंतन करने पर पंचम गुणस्थानवर्ती का जन्म होता है। बारह भावनाओं का चिंतन चतुर्थ गुणस्थानवर्ती भी करता है। आप भी बारह भावना का चिंतन करेंगे, हम भी बारह भावनाओं का चिंतन करेंगे तो प्रधान सहायक कारण कहा है। देखो, इन बारह भावनाओं का चिंतन करने से वैराग्य की पुष्टि होती है। अतः इनका सदैव चिंतन करो, सदैव चिंतन करो। कैसे चिंतन करें वो बताया तो इतने दिन से, पिछले दस दिन से चल रही है चर्चा, बारह दिन से चल रही है चर्चा। कितने दिन हो गए अपने को चर्चा चलते हुए? काफी दिन हो गए। बारह भावनाओं की चर्चा हमने शुरू की थी आठ तारीख से, आज तारीख है अठारह, अठारह ना, आज ग्यारहवां दिन है, आज ग्यारह दिन हो गए। ये बारह भावनाओं का चिंतन करो। देखिए अब अब क्या कह रहे हैं भाई साहब यहां, धर्म के समान कोई मित्र नहीं। आपका दोस्त कौन है भैया बोलो? अभी यदि मैं यहां पर ये आपसे ये लाइन नहीं पढ़ के आपसे पूछता आपका पक्के दोस्त का नाम क्या है, प्रमोद जी भाई साहब आपका कौन सा मित्र है, तो क्या जवाब देते? देना नहीं है कुछ भी जवाब, मैं तो पूछ रहा हूं हमें अपने दोस्त के नाम पर क्या दिखाई देता? कोई ना कोई कॉलेज में साथ में पढ़ने वाले, चाइल्डहुड फ्रेंड्स, बचपन में पढ़ने साथ में पढ़ने वाले, आस पड़ोस वाले, सुख दुख के साथी, ये हमारे दोस्त हैं, ये हमारे सच्चे साथी हैं। ये क्या कह रहे हैं यहाँ, हम किसे मित्र समझ रहे हैं? अरे भैया, पाप कर्म का उदय आता है, जिन्हें हम मित्र समझ रहे थे वे शत्रु हो जाते हैं। जिन्हें मित्र समझ रहे थे वे शत्रु हो जाते हैं, जो शत्रु होते हैं वे मित्र हो जाते हैं। उदय बदलते ही परिस्थितियां बदल जाती हैं। हम किसे मित्र कहें और किसे शत्रु कहें? अविरल भाई बोलो, कौन जगत में मित्र है और कौन जगत में शत्रु है? बोले धर्म ही एकमात्र मित्र है और पाप के समान कोई शत्रु नहीं है। लो, पाप के उदय के समान शत्रु नहीं है ऐसा नहीं कह रहे हैं, पाप के समान शत्रु नहीं है। इसमें भी थोड़ा सा रहस्य छिपा हुआ है जितेंद्र जी भाई साहब, सुनना जरा।
पाप के समान शत्रु नहीं है, इसका मतलब पाप के उदय को शत्रु नहीं कह रहे हैं। पाप के उदय को तो मित्र जानते हैं ज्ञानी धर्मात्मा, पाप के उदय को शत्रु थोड़ी ना कहेंगे। ज्ञानी धर्मात्मा तो पाप के उदय को मित्र समझते हैं। अरे धन्य है ये पाप का उदय, जिस पाप के उदय ने मुझे अपने स्वरूप सन्मुख होने का मौका प्रदान किया। ये धन्य है ये पाप का उदय, यदि ये माथे पर सिगड़ी नहीं जल रही होती तो मैं इधर उधर आहार विहार के लिए निकल गया होता। माथे पर जलती हुई सिगड़ी तो मेरी मित्र है। ओह हे सेठ सोमिल, तुम तो मित्र हो मेरे। अरे जैसे जैसे मुनिराजों के ऊपर उपसर्ग होते हैं पाप कर्म के उदय में, वैसे वैसे वे अपने उपयोग को समेट लेते हैं अपने अंदर में। वे पाप के उदय को अपना मित्र जानते हैं। पाप का उदय शत्रु नहीं है, पाप भाव को शत्रु जानते हैं। या यहाँ कुछ शब्द नहीं दिए, यहाँ उदय शब्द नहीं दिया है, यहाँ लिखा है पाप के समान कोई शत्रु नहीं। पाप क्या है? पाप के समान शत्रु नहीं, इसका मतलब मेरे मन में जो पाप भाव उत्पन्न हो गया है वो मेरा दुश्मन है। मेरे मन में जो खोटा भाव आ गया है वो मेरा दुश्मन है। पाप का उदय नहीं, पाप कर्म के उदय में खाने की व्यवस्था नहीं हो, पाप कर्म के उदय में रोटियों की व्यवस्था नहीं हो, पाप कर्म के उदय में कोई व्यक्ति नाम से पूछता नहीं हो, नाम नहीं पुकारता हो, पाप कर्म के उदय में शरीर में कैंसर हो गया हो, लास्ट स्टेज चल रही हो और बिस्तरों पर पड़े हुए हो और डॉक्टरों ने जवाब दे दिया हो, सुनो ये मेरा दुश्मन नहीं है, ये मेरा दुश्मन नहीं है।
मिथ्या मिथ्या के समान कोई दुश्मन नहीं है।
क्या ये दुश्मन नहीं है? अरे मौत मेरे, मौत को तो साथी कहते हैं, मौत को तो मित्र कहते हैं। इस सड़े गले शरीर से छुटकारा दिला देगा, देवगति में जाकर के सुंदर वैक्रियिक शरीर मिलेगा, अनेक प्रकार की रिद्धियों से संपन्न शरीर मिलेगा। तो जिस रोग ने आकर मेरे इस शरीर से मुझे छुटकारा दिलाया, वो मेरा शत्रु कैसे हो सकता है? ज्ञानी लोग पाप कर्म के उदय को शत्रु नहीं मानते, उदय को शत्रु नहीं मानते। आपको लगता है पार्श्वनाथ भगवान का भी कोई दुश्मन? अरे क्या बात करते हो। पार्श्वनाथ भगवान जब मुनि अवस्था में थे और कमठ ओले बरसा रहा था, पत्थर बरसा रहा था, तो बतलाओ कितने दुश्मनी थी पार्श्वनाथ भगवान के मन में, कितनी क्या क्या भावना होगी उनके प्रति। ये मेरा दुश्मन, ये मेरा दुश्मन, देखो फिर आ गया, ये पत्थर बरसा रहा है, ये मेरे दुश्मन है कि नहीं। यदि पत्थर बरसाता हुआ दिमाग में दिखने लग जाए, ये खोटा परिणाम दुश्मन है, ये विकल्प दुश्मन है, ये विकल्प आनंद में स्खलन पैदा करने वाला है। इस विकल्प को दुश्मन जानते हैं ज्ञानी धर्मात्मा। अतीन्द्रिय आनंद में मग्न रहने वाले हमारे महामुनिराज शुभोपयोग को दुश्मन मानते हैं, शुभ भाव को दुश्मन मानते हैं, शुभोपयोग परिणति को दुश्मन मान करके चलते हैं। अरे अरे, इस शुभोपयोग परिणति ने मेरे अतीन्द्रिय आनंद में विघ्न उत्पन्न कर दिया, ये मेरा शत्रु है।
अरे अरे मुझे ये लेखन का भाव क्यों आ गया, अरे अरे मुझे ये समझाने का भाव क्यों आ गया, मैं क्या समझा रहा हूँ किसी और को। ये ये धर्म समझाने की चीज़ नहीं है, ये धर्म तो समा जाने की चीज़ है। हम किसे समझाएं भैया, ये चिंतन करते हैं। ये धर्म भावना का चिंतन चलता है ज्ञानियों के हृदय में। क्या सोच होती है ज्ञानियों की, क्या चिंतन चलता है। एक एक शब्द कितना मार्मिक है, थोड़ा सा गहराई से सोचो तो उसमें से बात ख्याल में आती है कि कहना क्या चाहते हैं ये, ये क्या कहना चाहते हैं। धर्म के समान मेरा कोई मित्र नहीं है, मेरा मित्र बाहर में नहीं है। और धर्म क्या है? अपने शांत परिणाम। धर्म क्या है? रत्नत्रय। धर्म क्या है? सम्यक दर्शन। धर्म क्या है? सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र। ये धर्म है। अरे जिसके हृदय में सम्यक ज्ञान है, जिसके हृदय में समझ है, जिसके हृदय में भेद विज्ञान है, मैं आपसे पूछता हूँ, वो भेद विज्ञान करते हुए व्यक्ति को क्या तकलीफ हो सकती है? है कोई तकलीफ भेद विज्ञानी को? जो व्यक्ति भेद विज्ञान कर रहा है, ये धर्म कहा है ना, यहाँ रत्नत्रय को धर्म कहा गया है ना। यहाँ पर सम्यक दर्शन को धर्म कहा, सम्यक ज्ञान को धर्म कहा, सम्यक चारित्र को धर्म कहा। सम्यक दर्शन माने श्रद्धा मेरी मेरे मेरे स्वभाव के साथ में जुड़ गई है, ये धर्म है। ज्ञान सम्यक ज्ञान हो गया है, भेद विज्ञान अब हो गया। बोलो, भेद विज्ञान हो गया है। अरे जैसे भेद विज्ञान हो गया है, वो सम्यक ज्ञान वो वो मेरा मित्र है, वो तकलीफ नहीं पाने देता है, वो तकलीफ नहीं पाने दे रहा है। ये भेद विज्ञान। ये कह रहे हैं धर्म के समान, माने उस भेद विज्ञान के समान, उस सम्यक श्रद्धा के समान कोई मित्र नहीं है, और पाप के समान कोई शत्रु नहीं है। ओहो, मेरा मिथ्यात्व मेरा शत्रु है। पहले गुणस्थान वाले मिथ्यात्व को अपना शत्रु माने, आगे के गुणस्थान वाले राग को अपना शत्रु माने, कषायों को अपना शत्रु माने, छठे सातवें गुणस्थानवर्ती मुनिराज भी शुभ भावों को अपना शत्रु माने, और नौवें दसवें गुणस्थान तक चलते हुए जो संज्वलन का मंदतम परिस्थिति रह गई है, संज्वलन रोग जो रह गया है, सूक्ष्म लोभ जो बचा रह गया है, उसे भी शत्रु जान करके उसे नष्ट करने का प्रयत्न करें, वो शत्रु है। ग्यारहवें गुणस्थान से भी गिरा देने वाला शत्रु कौन है? अपना राग परिणाम, अपना विभाव परिणाम, वो मेरा शत्रु है। दुनिया में कोई मेरा शत्रु नहीं है। शत्रु अंदर है, इसलिए शत्रुओं का अभाव भी अंदर करना है। मित्र अंदर है, इसलिए सहयोग भी अंदर से ही लेना है। शत्रु अंदर, नष्ट कहाँ करना है? अंदर। मित्र अंदर, तो सपोर्ट किसका लेना है? कि अंदर का।
ये क्या क्या धर्म है ये? ये धर्म है ये। ये चिंतन करने के लिए कह रहे हैं। ये चिंतन करो और आनंद में मस्त रहो, बस मुस्कुराते रहो, मुस्कुराते रहो, प्रसन्न रहो, हर क्षण हर पल प्रसन्न रहो, आनंद के झरने झरते प्रदेशों में झूमते रहो। धर्म के समान कोई मित्र नहीं, पाप के समान कोई शत्रु नहीं है। धर्म ही सार है, ये धर्म ही सारभूत है, ये धर्म ही सहयोग करने वाला है। धर्म ही जीव को संसार दुख से निकालता है, संसार दुख से निकालता है। कौन निकालेगा? संसार दुखों से निकालने वाला कौन है इस दुनिया में? कौन निकालेगा संसार के दुखों से? धर्म इस जीव को निकालता है संसार के दुखों से। संसार में दुख लगते हैं क्या? टोडरमल जी की पंक्तियां याद आती है, भैया यदि संसार के दुख दुख रूप भासित नहीं होते हैं तो एक बार गहराई से विचार करना। संसार के दुख दुख रूप भासित नहीं होते हैं तो एक बार तीसरे अधिकार को बहुत गहराई से दोबारा पढ़ना मोक्ष मार्ग प्रकाशक के। संसार के दुख दुख रूप यदि भासित नहीं होते हैं तो छेड़ाला की पहली डाल को बार बार में पढ़ना। संसार के दुख दुख रूप भासित नहीं होते हैं, एक बार शांत चित्त से बैठ करके दुनिया और अपने सगे संबंधी मित्रों के मन में झांकने की कोशिश करना, आपको कशाई दिखाई देंगे, आपको स्वार्थी दिखाई देंगे, वो स्वार्थ कूट कूट कर भरा हुआ नजर आएगा आपको। कैसे नहीं दिखाई देता है तुम्हें वैराग्य, कैसे नहीं होता है? ये संसार के दुख दुख कैसे नहीं लगते, कैसे नहीं है? क्या हो गया है? दिमाग फिर गया है, पागलपन सवार हो गया है। भैया हमें तो मिथ्यात्व का ही प्रभाव दिखाई देता है और कुछ नहीं है। इनके पीछे यदि किसी का प्रभाव है तो एकमात्र मिथ्यात्व का प्रभाव है, और किसका प्रभाव है? मोह का प्रभाव। मोह की महिमा देखो क्या तेरे मन में समाई, तुझे अपनी ही महिमा न आई, मुझे अपनी ही महिमा न आई। क्या बोलो सुरेंद्र जी साहब, क्या कह रहे हैं? अपने आप की महिमा नहीं आई हमारे को, उम्र बढ़ती चली जा रही है, बुढ़ापा दस्तक दे रहा है, क्या करें? क्या कह रहे हैं ये? धर्म ही संसार से निकालता है। निकलना है क्या? निकलना है क्या? निकलना है। यदि निकलना है तो धर्म ही शरण है, वही निकालता है। श्री तीर्थंकर देव और महापुरुष, ओहो, श्री तीर्थंकर देव, ऋषभ देव, अजितनाथ, संभवनाथ, अभिनंदनाथ, सुमतिनाथ, पद्मप्रभ, सुपार्श्वनाथ, बोलो आप चंद्रप्रभ, पुष्पदंत, शीतलनाथ, श्रेयांसनाथ जी, वासुपूज्य जी, विमलनाथ जी, धर्मनाथ जी, अनंतनाथ जी, शांतिनाथ जी, कुंथुनाथ जी, हरनाथ जी, बोलो मल्लीनाथ जी, मुनिसुव्रत जी, नमीनाथ जी, नेमिनाथ जी, पार्श्वनाथ जी, महावीर जी, क्या करें बोलो? ये सब चौबीसों के तीर्थंकर, चौबीसों तीर्थंकर, श्री तीर्थंकर देव आदि महापुरुष गृहस्थ जीवन में इन्हीं का विचार करते थे।
और क्या कहें?
किसका विचार करते थे? पार्श्वनाथ भगवान ने किसका विचार किया? महावीर भगवान ने किसका विचार किया? कोई भी प्रथमानुयोग का शास्त्र पढ़ करके देख लीजिए, किसी भी कैरेक्टर की चर्चा करके देख लीजिए आप, कोई तो उठा करके देखिए, एक भी प्रथमानुयोग का ग्रंथ किसी महापुरुष के जीवन चरित्र पर लिखा गया, जीवन दर चरित्र चलता है अपना, ये भी बारह भावनाएं भाएंगे, चाहे पार्श्वनाथ चरित्र उठा करके देख लो, है कोई चरित्र उठा करके देख लीजिए, आपको प्रत्येक चरित्र के अंत में आते आते दीक्षा लेने के प्रसंग में बारह भावनाओं की चर्चा मिलेगी। गृहस्थ दशा में बारह भावनाओं का चिंतन किया जाता है, वैराग्य उत्पन्न होता है, वैराग्य को टिकाए रखने वाली है ये बारह भावनाएं। खूब खूब भाई साहब, क्या बोलो, ये बारह भावनाएं ये महापुरुषों का जीवन है, महापुरुषों की लाइफ स्टाइल है, महापुरुषों का चिंतन है ये, क्या महापुरुषों का चिंतन है।
धर्म मुनिंदरी करिए।
सो धर्म मुनिन करी धरिए, तिनकी करतूत उचरिए, ताको सुनिए भवि प्राणी, तिनकी करतूत उचरनी। तिनको सुनिए हे भव्य प्राणियों, इसका चिंतन करो। कब करें पंडित जी, कब करें पंडित जी? रात में कर सकते हैं क्या पंडित जी? सुबह कर सकते हैं क्या? अरे पंडित, अरे रात में कर रहे हो चाहे सुबह कर रहे हो, खाना खाते हुए या नहाते हुए कर रहे हो, क्या फर्क पड़ता है? कभी भी करो लेकिन चिंतन करो, कभी भी करो लेकिन चिंतन करो। कार्तिकेय स्वामी की पंक्तियां याद रखना। तिहुवण तिलयम देवम वंदिता तिहुवणिंद परिपूज्यम। क्या? तिहुवण तिलयम देवम, मंगलाचरण है कार्तिकेय अनुप्रेक्षा का। तिहुवण तिलयम देवम वंदिता तिहुवणिंद परिपूज्यम वोच्छम अणुपेहाओ भव्य जणानंद जननियो, भव्य जन आनंद जननियो। अरे भव्य जीवों को, भव्य जीवों के आनंद को जन्म देने वाली, हम सब भव्य जीव हैं, हम सब पात्र जीव हैं, सब अल्पकाल में निर्वाण की प्राप्ति करने वाले हैं। सब भव्य जीव हैं, सब के सब पात्र जीव हैं हम लोग, हम सब भव्य जीव। आनंद जननी हो, आनंद को जन्म देने वाली। अरे वैराग्य को जन्म देने वाली में शायद उतना मजा नहीं आता है, उन शब्दों में इतना भाव वासन नहीं होता है। वैराग्य को जन्म, कभी कभी तो वैराग्य को जन्म देने के नाम पर बिदकता है व्यक्ति, वैराग्य को जन्म देने के नाम पर घबराता है ये दूर भाग। अरे वैराग्य, अरे भैया हमको तो घर गृहस्थी में रहने दो, लेकिन आनंद जननी हो, आनंद जननी हो। अनित्य अशरण संसार, एकत्व अन्यत्व अशुचि, आश्रव संवर निर्जरा, लोक बोधि दुर्लभ धर्म, आनंद जननी हो, आनंद को जन्म देती है, जन्म देती है आनंद को। धर्म भावना के संदर्भ में कार्तिकेय स्वामी ने 321, 22, 23 नंबर की गाथाएं लिखी है, वो खोल करके देखना जरा।
आनंद आएंगे। जम जस जम्मी देसे जेण विहानेण जम्मी कालम्मी नादम जिनेण नियदम जम्मम वा एहम वर्णम वा तम तस्स तम्मी देसे तेण विहानेण तम्मी कालम्मी को सक्कदि वारे दुम इंदो वाते जनिंदो वा एवं जो निश्चय दो जाणदि दवाणी सब पज्जाये सो सद्दिट्ठी सुद्धो जो संकदि सोहु कुद्दिट्ठी। हो जो संकदि सोहु कुद्दिट्ठी। भैया द्रव्य क्षेत्र काल भाव का विचार करो। हर द्रव्य हर वस्तु के स्वचतुष्टय अपने अपने हैं। सारे द्रव्य हर वस्तु हर परमाणु परमाणु अपने स्वचतुष्टय में रहता है, संपन्न होकर के रहता है। इसका विचार करो, ये धर्म है। एक परमाणु भी धर्मात्मा है, एक कालाणु भी धर्मात्मा है। धर्म अधर्म आकाश काल हर द्रव्य अपने में परिपूर्ण है। भैया अरे प्रभु तू सब बातें पूरा, तू किस बात है अधूरा, किसी भी बात में अधूरापन नहीं है। ये विचार और चिंतन जो जीव करते हैं, निरंतर करते रहते हैं, उनके जीवन में शांति प्रकट होती है, सहजता प्रकट होती है। ये बारह भावनाओं का चिंतन, ये चिंतन, इसे भी शरणभूत कह दिया जाता है। हम जितना चिंतन करेंगे उतनी सहजता में हमारा जीवन जिएंगे। बहुत बहुत विचार करना, चिंतन करना, आनंदित रहना, मस्त रहना। जब कोई संकट आकर के घेरने का प्रयत्न करे, बारह भावनाओं का विचार करना शुरू कर देना। मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, ये वो औषधि है जो निश्चित तौर पर यदि संकटों को मिटाएगी नहीं तो संकट में कमी जरूर ला देगी। आकुलता मिट नहीं पाए तो आकुलता में कमी जरूर आ जाएगी। ये वो औषधि है। खूब चिंतन करो, खूब विचार करो बारह भावनाओं का। इसी भावना से बात को यहीं विराम दे रहा हूँ। कल करेंगे मुनिराज इन बारह भावनाओं के दम पर कैसे कैसे परीक्षाओं को सह जाते हैं, कितने बड़े बड़े संकटों को सह जाते हैं, कैसी परेशानियों को सह जाते हैं, नंगे पांव चलते हैं, केश लोच कर लेते हैं, सर्दी गर्मी भूख प्यास सह जाते हैं। हमारे पास तो दोनों टाइम भोजन की व्यवस्था है, रोटियों की व्यवस्था है, फिर किस बात का रोना है, किस बात का रोना है। शांत रहें, मस्त रहें, निराकुल रह करके सब अपने जीवन को सफल करें, इसी भावना से जिनवाणी। निज निधि निज में बताई, यह अनंत उपकार है। उसके लिए जिनवाणी माँ को वंदना शत बार है, वंदना शत बार है। नौ बार नमोकार मंत्र। नमो नमो।